इंग्लिश कर लेता हूँ। और दोस्तों देख सकते हो हमारा ये फ़ोन हो चुका है अनलॉक पूरी तरीके से। तो दोस्तों देख सकते हो।
जिन जिनने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए यहाँ पे हमारा चैनल सर्च करेंगे और यहाँ पे हमारा देख सकते हो चैनल आ जाएगा, उस पर जाके रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे घंटी का बटन आएगा तो घंटी के बटन को ऑन नोटिफिकेशन में कर देना ताकि जो भी वीडियो डले, कोई भी पोस्ट आए तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँचता रहे।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देख सकते हो हमारे पास जो फ़ोन है यहाँ पे वीवो का फ़ोन है और यहाँ पे हम दोस्तों अभी मॉडल बाद में बताएंगे आपको, कंफर्म नहीं करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो एफ आर पी लॉक का प्रॉब्लम लगा हुआ है, इस पर एफ आर पी लगा हुआ है। तो यहाँ पे तो आप समझ ही गए होगे, या तो आप गूगल अकाउंट डालने को कह रहा है या तो आप अपना पिन डालिए। तो देख सकते हो यहाँ पे इस कंडीशन में आप क्या क्या करना है देख सकते हो। यदि हमारे पास पिन है तो हम पिन से भी अनलॉक कर सकते हैं, या तो दूसरा ऑप्शन होता है आईडी से, आईडी के थ्रू हम इसको लॉगिन करके अनलॉक कर सकते हैं दोस्तों। तो इन कंडीशन मान लीजिए आप अपना आईडी पासवर्ड भूल गए तो ये देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है दोस्तों। तो आपको सिंपल सा फिर हमको इसकी एफ आर पी को बाईपास करना पड़ता है। तो दोस्तों मॉडल वगैरह चाहो तो आपको एक ऑप्शन दे देता हूँ, यदि आप किसी के फ़ोन पे वाईफाई कनेक्ट करोगे तो उसके वाईफाई सेटिंग्स खोलोगे तो उसमें खुद दिखा देगा कि आपके डिवाइस में कौन सा डिवाइस कनेक्ट है, उसका मॉडल नंबर खुद दिखा देता है। तो दोस्तों ज़रूरी नहीं कि इसकी सेटिंग्स पे जाके आप इसकी सेटिंग्स चेक करें, आप नॉर्मल किसी का वाईफाई कनेक्ट कर देंगे तो भी उस पर उसका डिवाइस दिखा देगा। तो चलिए मैं तो आपको खैर दिखाऊंगा बाद में, तो एग्री करूँगा। तो दोस्तों आपने तो देख तो लिया ही हुआ है, एक बार फिर से दिखा देता हूँ ताकि वीडियो फेक ना लगे। तो देख सकते हो यहाँ पे एफ आर पी लगा हुआ है, लॉक लॉक का साइन ऊपर आ रहा है, देख सकते हो। तो दोस्तों आज हम इसकी एफ आर पी को बाईपास करने वाले हैं। और याद रहे दोस्तों, आपने बहुत सारे मेथड कर लिए हैं और आपका वर्क नहीं किया है मेथड, तो आपको पहले इसको रीसेट कर देना है। आपको रिकवरी मोड पर जाके बटन वाला जो रीसेट होता है, तो चलिए सेटिंग करेंगे और यहाँ से बैक करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों हमको नेटवर्क पे जाना है, सी ऑल नेटवर्क, फिर ऐड न्यू नेटवर्क पे जाना है। फिर ये देख सकते हो माइक का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे, इस पे हम ऐसे टच करेंगे। फिर इस टाइप का आएगा तो आपको डिनाई करना है, फिर एक बार करेंगे, फिर डिनाई करना है, थर्ड बार करेंगे तो यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन आ जाएगा दोस्तों, देख सकते हो। तो हम अलाउ करते हैं। और दोस्तों जिसका नहीं आ रहा तो आप इसको पहले बटन से रीसेट कर लेना है, उसके बाद ही आएगा ये फ़ोन, क्योंकि आप बहुत बार ट्राई करने के बाद ये सारे ऑप्शन एक बार खुल के अब ऑफ हो जाते हैं। तो दोस्तों अब हमको चलना है यहाँ पे परमिशंस के अंदर, फिर यहाँ पे डालना है सिर्फ ऐप्स, ऐप, ऐप सर्च करेंगे।
तो ये डिफ़ॉल्ट ऐप पे जाएंगे, फिर ऐप इन्फो के अंदर जाएंगे तो देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं गूगल प्ले सर्विस में। चलिए खैर दोस्तों, हमारे पास तो ऑप्शन ये है कि हमारा डिसेबल का ऑप्शन आ रहा है। इन केस बहुत से लोगों के पास ऐसा होता है कि डिसेबल का भी ऑप्शन नहीं आता है, तो उन उन कंडीशन में बता रहा हूँ। तो मैं चाहूँ तो अब अब यहाँ से हमारे जो गूगल प्ले सर्विस वगैरह डिसेबल है तो हम वहाँ से भी ट्राई कर सकते हैं। तो दोस्तों हमको क्या करना होगा, यूट्यूब पे जाना है और नोटिफिकेशंस के अंदर जाना है, फिर एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाना है। ये ऑल वीवो फ़ोन के लिए बता रहा हूँ जिनमें लेटेस्ट सिक्योरिटी पैचेस है। और दोस्तों याद रहे, जब तक ये वीडियो वर्क करेगा तब तक आपके लिए ये चीज़, ये वीडियो फ़ायदेमंद रहेगी, क्योंकि सिक्योरिटी पैच बढ़ते रहते तो बहुत से नए नए तरीके भी आएंगे। तो अभी जो करंट में जो जिस तरीके से इसका एफ आर पी बाईपास हो रहा है तो मैं वो बता रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों चलेंगे अब हिस्ट्री एंड प्राइवेसी के अंदर और फिर YouTube term and term service के अंदर जाएंगे। तो क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक करके ऑलवेज कर देते हैं ताकि ये फ़ोन सीधे इसी में खुलेगा फिर। तो दोस्तों अब यहाँ पे हमको लिखना है एफ आर पी फाइल और ये फर्स्ट वाली जो लिंक खुल जाएगी इस पे चले जाना है। तो दोस्तों देख सकते हो इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, एफ आर पी बाईपास भी लिख सकते हैं, एफ आर पी फाइल। तो और दोस्तों यहाँ पे बता दूं तो यहाँ पे स्क्रीन लॉक वगैरह भी कुछ फ़ोनों में वर्क करता है, कुछ पे नहीं करता है। तो मैं स्क्रीन लॉक से आप जो ट्राई कर सकते कर सकते हो, जैसे आपका इन सब नहीं करता है तो वो वाला मेथड यही है। तो चलिए हम क्विक सर्च बॉक्स लिखा है जो, इस पर यहाँ ओपन कर देते हैं गूगल का, नथिंग करेंगे और यहाँ पे अब आपको सर्च करना है वी, और यहाँ देख सकते हो ऐप स्टोर आ जाएगा जो होता है वीवो का ऐप स्टोर। तो इस पर क्लिक करेंगे, अलाउ करते हैं, एग्री करेंगे और इसको स्किप कर देते हैं दोस्तों। और यहाँ पे हमको करना है क्विक शॉर्टकट मेकर। तो क्विक डालेंगे तो दोस्तों इस तरीके का जाएगा क्विक शॉर्टकट मेकर। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे, आराम से वीडियो देखोगे सब बन जाएगा। हमने जैसे ही गूगल में सर्च किया एफ आर पी बाईपास, फिर वहाँ पे जो आया गूगल सर्च बॉक्स, उसके अंदर हमने इसको ओपन कर लिए सेटिंग्स। फिर यहाँ पे हमको गूगल की सेटिंग्स ओपन हो गई। फिर हमने वहाँ पे वी बस डाले हैं तो वीवो का वीवो ऐप स्टोर खुल गया। फिर हमने इसको ओपन कर दिए तो उस तरीके का आया। फिर हमने इसको परमिशंस वगैरह देने के बाद जब इस तरीके का इस पर सर्चिंग का बॉक्स खुल गया तो यहाँ पे हमको क्विक शॉर्टकट मेकर का एक ऐप डाउनलोड करना है। तो चलिए गेट कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा देख सकते हो ऐप इंस्टॉल हो रहा है। ज़्यादा बड़ा ऐप नहीं होता, दो एम बी का ऐप होता है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो ऐप इंस्टॉल हो चुका है। तो यहाँ से इसको ओपन करेंगे और ओके करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों डालना है आपको फैक्ट्री टेस्ट, तो दोस्तों देख सकते हो फैक्ट्री टेस्ट लिखने के बाद इस तरीके का आएगा, तो इस पर टच कर देना है। तो बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, बहुत सारे फैक्ट्री टेस्ट आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे जाना है, इंजीनियरिंग टेस्ट वन टू थ्री देख सकते हो लिखा हुआ है। तो आपको फर्स्ट वाले में चले जाना है और फिर ट्राई में टच कर देना है। तो यहाँ पे इंजीनियरिंग मोड वन टू थ्री भी आ सक ऐसा आएगा, तो आपको लास्ट वाले में जाना है। फिर दोस्तों अब यहाँ पे बैक टू होम पे जाओगे तो आपसे ये पूछेगा कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज चाहिए या हिंदी लैंग्वेज चाहिए, किस पे आपको होम स्क्रीन में जाके कौन सी लैंग्वेज आपको बेस्ट लगेगी। तो, तो आप दोस्तों इंग्लिश करना, क्योंकि चाइनीज़ तो हमको समझ में आनी नहीं है। तो हमको जैसे ही मैं इस पर टच करूँगा अब दोस्तों हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल मेथड है दोस्तों, एकदम आसान तरीका है। ऑल वीवो में ये वर्किंग कर रहा है अभी, जिन जिन फ़ोनों में स्क्रीन लॉक नहीं लग पा रहा है तो अब बता दूं तो आप ये वाला मेथड भी ट्राई कर लेना दोस्तों। तो यहाँ पे चलिए मैं इंग्लिश कर लेता हूँ और दोस्तों देख सकते हो हमारा ये फ़ोन हो चुका है अनलॉक पूरी तरीके से। तो दोस्तों देख सकते हो हमारा ये फ़ोन अनलॉक हो चुका है और कोई दिक्कत प्रॉब्लम नहीं, एकदम आसानी से फ़ोन अनलॉक हुआ है। तो इसी बात पे मैं चलूँगा, सबसे पहले सेटिंग्स दिखाऊंगा इसकी कि मॉडल क्या है हमारे फ़ोन का। तो दोस्तों देख सकते हो वीवो का वाई फिफ्टी वन ए मॉडल है, ये Y fifty one A model है। और मॉडल नंबर की बात करता हूँ जैसे कि, तो देख सकते हो वी टू ज़ीरो थ्री वन. और दोस्तों दूसरा ऑप्शन तो आपको मैंने बताया रहा, किसी का भी आप वाईफाई कनेक्ट करोगे दूसरे हैंडसेट में उसकी वाईफाई सेटिंग्स खोलोगे तो हॉटस्पॉट्स की सेटिंग्स खोलोगे तो उसमें जो डिवाइस कनेक्ट दिखाते हैं कि कौन-कौन से डिवाइस कनेक्ट है, तो उसमें मॉडल वैसे ही दिख जाता है। तो इसका कोई इशू नहीं है कि हम पहले इसका सेटिंग्स पे मॉडल चेक करेंगे कौन सा है। तो दोस्तों ये वाला मेथड जो एकदम वर्किंग मेथड है, तो आप ज़रूर ट्राई करना जिसका नहीं हो रहा हो। और वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लास्ट में लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, हम ऐसी ट्रिक लाते रहते हैं आपके लिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।